Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जो कैंडिडेट कर्नाटका स्टेट में admission लेना चाहते हैं उनके लिए खुशखबरी ये है कि जो fees structure है वो पिछली साल की तरह सेम ही है। इस साल इसमें कोई इंक्रीमेंट नहीं है। जो fees पिछली साल कॉलेजेज की थी इस साल वही fees है। तो एक बार हम सभी कॉलेजेज का fees structure देख लेते हैं। तो इनकी जो fees है private कोटा की nine lakh eighty one thousand nine hundred fifty six rupees है। इसमें university charge eleven lakh eleven thousand nine hundred fifty rupees है और फिफ्टीन थाउजेंड मिसलेंस fees है। तो ये fees है। इसके बाद हॉस्टल और अदर fees की बात करें तो ये वन लाख समथिंग बैठता है अलग से। अलग अलग कॉलेज का अलग अलग है, किसी कॉलेज का कम है, किसी कॉलेज का ज़्यादा है। इसके अलावा चार कॉलेज ऐसे हैं जिनकी हाई fees है। आदिचुंचनगिरी की fees 18 लाख रुपीज है। चंद्रमा जो कॉलेज है उसकी fees 20 लाख है। ख्वाजा बंदे की fees sixteen lakh fourteen thousand nine hundred sixty five है। एस टी एम धारवाड़ की seventeen lakh twenty nine thousand seven hundred rupees है। तो ये तो होगी इन कॉलेजेज की fees की बात जो पिछली बार की तरह सेम ही है। अब इसका एक बार हम शेड्यूल देख लेते हैं। तो जो ऑप्शन एंट्री है जिसको चॉइस फिलिंग बोलते हैं वो चॉइस फिलिंग 29 जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं और 1 फरवरी 22 सुबह 10 बजे तक है। ये ध्यान रहे, फर्स्ट फरवरी 22 को सुबह 10 बजे तक आपको चॉइस फिलिंग कर देनी है। इसके जो registration है वो ऑलरेडी क्लोज हो चुके हैं। इसके बाद में इसमें पहले मॉक अलॉटमेंट होता है। मॉक अलॉटमेंट का मतलब होता है कि आपको कौन सी कॉलेज मिल रही है उसके बारे में आपको एक जानकारी दी जाती है, उसके अकॉर्डिंग आप इसमें चेंज कर सकते हैं। आप चॉइस को डिलीट कर सकते हैं, इंटरचेंज कर सकते हैं, नई चॉइस फिल नहीं कर सकते हैं। तो ये जो मॉक अलॉटमेंट है ये फर्स्ट फरवरी 22 को शाम सात बजे बाद में आ जाएगा। अब इसके बाद में हम देखते हैं कि अलॉटमेंट कब आएगा। तो रिजल्ट चार तारीख को फोर फरवरी 22 को 11 बजे पब्लिश हो जाएगा। इसके बाद में इसमें हमें ऑप्शन देने होते हैं। ऑप्शन वन से लेके ऑप्शन फोर तक होते हैं, ये देने हैं फोर्थ फरवरी 22 से लेके सिक्स फरवरी 22 रात आठ बजे तक। इसके बाद में पेमेंट करना है, fees का डाउनलोड करना है, एडमिट ये सॉरी admission ऑर्डर वो होगा फोर्थ फरवरी 22 से सेवन्थ फरवरी। यही admission की डेट होगी, यही ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की डिपोजिंग डेट होगी जिसको अलॉटमेंट हो जाता है। अब इसके बाद में हम बात करते हैं कि इसकी जो ऑप्शन एंट्री की क्या क्या सिचुएशन होती हैं और हमने चॉइस फिल कैसे करें। तो इसकी ऑप्शन एंट्री की चार सिचुएशन है। अगर आपको seat अलॉट हो गई है, उसमें वो seat आपको पसंद आ गई है, आप फर्दर राउंड में admission नहीं लेना चाहते तो ऑप्शन वन दे सकते हैं। second ऑप्शन में ये है कि आप इसमें admission ले सकते हैं second ऑप्शन में, और उसके बाद में आप नेक्स्ट राउंड में भी प्रोसीड करना चाहते हैं तो ऑप्शन टू दे दें। ऑप्शन थ्री में जो अलॉटमेंट हुआ है उससे आप संतुष्ट नहीं है, आप आगे प्रोसीड करना चाहते हैं, ऑप्शन थ्री दे दें। ऑप्शन फोर में आप यहाँ से counseling से बाहर होना चाहते हैं, तो इस प्रकार से ये इसमें ऑप्शन है, तो ये साथ साथ आप ऑप्शन इसमें दे दें। बाकी अगर आपको ज़्यादा जानकारी लेनी है, पिछले साल कितनी कट ऑफ गई थी, तो ये कट ऑफ पिछली बार से थोड़ा सा ही डाउन रहने की संभावना है, तो ये जानकारी लेना चाहते हैं पिछली बार कितनी कट ऑफ गई थी, उससे प्रीवियस ईयर में कितनी कट ऑफ गई थी, ऑर्डर कैसे फिल करें, तो आप इसके लिए हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें मैंने पूरा सब कुछ समझा दिया है, ऑप्शन के बारे में, fees के बारे में, इसके बाद में जो आपने चॉइस कैसे फिल करनी है उसके बारे में अच्छी तरह समझाया गया है। तो ये जानकारी थी कर्नाटका स्टेट के बारे में। बाकी जानकारी हम आपको समय समय पर देते रहेंगे। तो मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।